तो welcome to the channel Gyapan Academy. और ये हिस्ट्री चैप्टर वन जो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय था उसका चौथा वीडियो है, ठीक है। और इस वीडियो में यहाँ लिखा है कि रूढ़िवाद का पुनर्स्थापना। सबसे पहले जानेंगे कि ये रूढ़िवाद क्या होता है। और रूढ़ शब्द जो है ना, नहीं कहता कि वो इंसान बड़ा रूढ़ है, बड़ा कठोर है, ठीक है। तो वो कठोर आदमी का फिर आया है यहाँ पे, यानी पुनर्स्थापना हुआ। तो कठोर लोग आखिर थे कौन? वही राजा महाराजा, पुराना जो भी जो लोग मजदूर लोगों को दबा रहे हैं वो फिर आ गए हैं। तो लो, इसका मतलब कि लग रहा है कि सच्चाई और अच्छाई वाला जो बात था उसको दबाया गया है। और सच्चाई और अच्छाई का यहाँ कुछ देर के लिए प्रतीक बना कौन था? नेपोलियन। बताइए, जो राजा कभी हारा नहीं है, मतलब हार नहीं मानता था, वो क्यों दब गया? कुछ तो कमियां रही होंगी, कुछ तो गलतियां किया होगा नेपोलियन, जिसके वजह से वो हार गया। तो वो तो गलतियां किया। वो 1804 में राजा बना और 1815 में उसको मतलब कि प्लानिंग करके एक युद्ध में हरा दिया गया। उस युद्ध का नाम वाटरलू का युद्ध है। वाटरलू याद रखिएगा, वाटरलू का युद्ध उसमें हरा दिया गया। आखिर वजह क्या रहा? पहला होता है ना कि इंसान जब बड़ा हो जाता है तो उसके अंदर भी कुछ ईगो हो जाता है और उस ईगो के वजह से दबा, तो कुछ उसका ईगो ले गया। वह किसी से राय नहीं लेता था। एक राज्य को चलाने के लिए बहुत सारे मंत्री क्यों होते हैं? ताकि उनसे हर बात पर राय लिया जाए कि इस ये जो कंडीशन सामने आए उसको कैसे फेस कर सकते हैं हम लोग। तो वो किसी से राय नहीं लेता था। और राय देने में पहले पादरी लोग होते थे और वो किसी भी बोलता था कि मेरे को किसी भी पादरी की ज़रूरत नहीं है, और वह सिर्फ अपने तलवार पर विश्वास रखता था। वह कहता था कि हमको किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, जब तक हमारे पास ताकत है हम आज़ाद रहेंगे और हम खुद राज करेंगे। और भी कुछ कमियां थी, और यहाँ पे कमियां थी कुछ राज्य जो इसके अधीन थे वो लोग भी विरोध विरोधी हो गए, क्योंकि नेपोलियन पूरे के पूरे लगभग यूरोप पर राज करता था और पूरे यूरोप पर राज करता था, लेकिन कुछ कमियां रही जिसकी वजह से उसी का जो जीता हुआ राज्य था उसके विरोध में आ गया। ऑस्ट्रिया सबसे बड़ा कट्टरपंथी राज्य है, कट्टर राज्य मतलब एक देश समझिए ऑस्ट्रिया को, ठीक है, वो भी उसके खिलाफ में चला गया। और बता दे कि आ, जो नेपोलियन था, नेपोलियन कुछ अपने पर्सनल बातों के वजह से भी उसकी हार हो गई। नेपोलियन की दो रानियां थी, तो एक बात बताइए, वो अपने रानियों को वजह से हार गया क्योंकि उनकी रानियां उनके लिए बेहतर नहीं थी, ठीक है। उन्हें हर मोड़ पर उन उसके जरिए मतलब समझिए तो एक प्रकार का धोखा ही मिला है, और उन्हीं के वजह से नेपोलियन काफ़ी समझिए तो डिमोरलाइज हो गया और वो डीमोटिवेट होते होते और आखिरकार वो अपने राज्य पर कंसंट्रेट नहीं हो पाया, दिमाग नहीं लगा पाया, जिसके वजह से मतलब उसकी हार हो गई। अब उनकी रानियों के बारे में हम एक अलग से वीडियो बना दें कि आखिर उनके साथ क्या क्या हुआ जिसके वजह से वो और टूटते चले गए, ठीक है। तो यहाँ और जो उनकी बीवी थी वो ऑस्ट्रिया की ही थी, ठीक है। और कहा जाता है कि लोग ससुराल का बात ज़्यादा मानते हैं, ठीक है, और वो बात माने ऑस्ट्रिया मतलब ऑस्ट्रिया की रानी का, और जिसकी वजह से उनका हार भी हुआ और सभी वजह उनका है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कि किस वजह से वो हारा, तो वो बता दिए आपको कि उनमें कुछ कमियां रही और वो कमियों के बारे में भी हमको बता दिए। और जब उनके हारने के बाद से उनके जीते हुए राज्य को, ठीक है, कैसे दूसरे देश ने उस पर अधिकार जमाया और उसको किस तरह से बंटवारा कर दिया, कितना मेहनत करके सारे को एक करके एक जगह करके उसमें राष्ट्रवाद उत्पन्न किए थे, और फिर वही जो पहले चलता था, ठीक है, राजा महाराजाओं का ज़माना और वैसे ही लोगों को प्रताड़ित करना, गरीबों का दोहन करना, वो सब फिर से स्टार्ट होने वाला है और फिर से एक बार पूरा यूरोप में लगभग तबाही होने वाली है। देखते हैं कैसे। तो रूढ़िवाद का पुनर्स्थापना 1815 में नेपोलियन की हार, किस युद्ध में? वाटरलू के युद्ध में उसकी हार हो गई, ठीक है। रूढ़िवादियों का मानना था, अब देखिए जब नेपोलियन हार गया तो उसके जीते हुए राज्य पर अब अधिकार अलग अलग राज्य को हो गया। उसमें थे कौन? ऑस्ट्रिया था, ब्रिटेन, रूस और प्रसा। ये चार राज्य मेन थे जिन्होंने मिल करके और किसको हराया? नेपोलियन बोनापार्ट को हराया। और उसके जीते हुए राज्य को, ठीक है, उसका बंटवारा बंटवारा करने की कोशिश की। और वो बंटवारा हुआ कहाँ? तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रिया, यानी कि याद रखिएगा कि नेपोलियन का ससुराल है ऑस्ट्रिया, ठीक है, और वहाँ ऑस्ट्रिया का एक चांसलर था मेटरनिख, नाम याद रखिएगा, बड़ी ही कट्टरपंथी ये शासक था, ठीक है, बहुत कट्टर था। कैसे? मेटरनिख हर मैटर में ही पड़ता था, ठीक है, कहीं का मैटर, यूरोप में कहीं भी लफड़ा हो, ठीक है, जहां पे देखा जाए कि राजा को दबाया जा रहा है, ठीक है, और गरीब लोग या फिर जो भी लोग राष्ट्रवाद वहां उत्पन्न हो रहा है उसके मैटर में दखल दे करके और गरीबों को दबा देता था। वो सबसे राष्ट्रवाद का सबसे बड़ा विरोधी था, तो वो मेटरनिख था, ठीक है। अब यहाँ हुआ क्या कि जब मेटरनिख ऑस्ट्रिया का मतलब चांसलर था, और याद रखिएगा ये सब बुलाया, जैसे नेपोलियन के हारने के बाद एक जगह सबको इकट्ठा किया। नेपोलियन बोला कि आप मेरे यहाँ आइए, ऑस्ट्रिया में आइए, वहाँ बैठ करके जो जो भी नेपोलियन काम किया है उस सब काम को भंग हम लोग कर देंगे, ठीक है, और फिर से पुराना जैसा राज्य को कायम करना है, ठीक है, तो आप आइए मेरे यहाँ, मेरी राजधानी में आइए। और ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, वियना एक ऑस्ट्रिया की राजधानी एक जगह है, ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में बुलाए और वहाँ पे एक संधि हुई, उसी को हम लोग वियना की संधि कहते हैं। संधि का मतलब एकजुट होकर के और किसी चीज़ का बंटवारा करना, और वहाँ पे अलग अलग बंटवारा हुआ, वियना की संधि हुई और वो 1815 में ही हुई थी। और वहाँ पे छोटा छोटा जो भी राज था उसके द्वारा जो भी नियम बनाया गया था उसको तोड़ करके और फिर से पुनर्स्थापना रूढ़िवाद का किया गया। नेपोलियन मान लीजिए कि फ्रांस लुई सोलहवां था, फ्रांस को फ्रांस का राजा था और उसको फ्रांस से भगाया गया था, तो फिर उसके जो भी आने वाला जो भी लड़का वगैरह है उसको राजा लुई अठारहवां को राजा बना दिया गया। उसके हर एक जीते हुए और युद्ध में जो जो नियम लगा था उस सारे नियम को तोड़ करके अपना मेटरनिख नियम लगाया। और वहाँ पे वियना की संधि हुई, चारों देश मिल करके और संधि किए और उसके बनाए हुए जितने भी नियम सबको तोड़ दिए। आइए देखते हैं।
वियना की संधि समझ गए क्या है, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि वियना की संधि क्या है, तो नेपोलियन 1815 में हारा और मेटरनिख ने जो भी नेपोलियन को हराने में राज्य मदद किए हैं या देश मदद किए हैं, उस देश को इकट्ठा किया अपनी राजधानी वियना में और वहाँ पे बुला के एक संधि किया। संधि का मतलब एक उन लोगों से बात किया, एकजुट होकर के बात किया कि नेपोलियन द्वारा जो भी नियम है उसको बर्खास्त किया जाए और राजतंत्र फिर से कायम किया जाए। वही है सॉरी वियना की संधि। संधि में भाग लेने वाले राज्य बता ही दिए कि ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, ब्रिटेन, रूस और प्रसा। वियना की संधि के बाद बदलाव देखिए, यहाँ पे वियना की संधि के बाद बदलाव क्या क्या हुआ, सब कुछ चेंज हो चुका है। यहाँ पे नेपोलियन का नामो निशान मिटने वाला है। देखिए कैसे नेपोलियन द्वारा बदलाव को समाप्त, जो भी नेपोलियन बदलाव किया था अपने राज्य में, अपने देश में, उस सब को समाप्त किया जाए, ये था मेटरनिख का कहना। और पुरानी व्यवस्था लागू, और जिस तरह पहले चलता था रूढ़िवादी वाला बात, ठीक है, वहाँ पे वैसे ही चलना चाहिए, गरीबों को दबाना है, राजतंत्र को कायम करना है, ये तो होता रहता है, ठीक है, ये हर जगह होता रहता है। जीते हुए क्षेत्रों को लौटाने का आदेश। देखिए अब नेपोलियन हार गया ना, तो नेपोलियन जब हार गया 1815 में वाटरलू के युद्ध में, तो हारने वाले यहाँ पे एक देखिए, हम लोग दूसरे देश पर वो लोग आक्रमण क्यों करता था, उसके पास जो भी संपत्ति है उसको लेने के लिए, और हारे हुए राजा को जीते हुए राजा का बात मानना पड़ता था। तो आदेश दिया गया कि तुम जो भी राज्य जीते हो उसको राज्य लौटा दो, तुम जब हार चुके हो तो मेरा बात मानो, क्योंकि जीता हुआ मैं, मैं नहीं हूँ, मतलब मेटरनिख है, ठीक है। अब देखिए बाकी बाकी का बंटवारा विजयी राज्यों द्वारा। अब जो भी छोटा छोटा चीज़ बच गया, जैसे चारे को देश मिल करके नेपोलियन को नहीं हराया था, बहुत सारे छोटे छोटे देश मिल करके नेपोलियन को हराए थे, तो वो जो भी राज्य या छोटा छोटा जो भी चीज़ बच गया टुकड़ा, वो मिल मिल बांट करके, बंदर बांट करके और सब राज्य अपना अपना जो भी हिस्सा आया ले लिए, ठीक है। उनतालीस राज्यों का जर्मन संघ बरकरार रहा। एक काम किया था जर्मनी ना, जैसे कि लगभग 300 राज्यों में टूटा हुआ था, ठीक है, तो काफ़ी राष्ट्रवाद उत्पन्न करके, ठीक है, नेपोलियन ने उसको एक किया था और 39 यानी कि उनतालीस राज्य बना करके छोड़ दिया था। तो इसको उतना ही पर बरकरार रखा गया कि नहीं, इस राज्य को फिर से नहीं तोड़ा जाए, और वो तोड़ना संभव ही नहीं था क्योंकि 300 को उनतालीस राज्य बनाना बड़ी मुश्किल काम है, उसको तोड़ने में भी बहुत ज़्यादा समय लगेगा, ठीक है। उसके बाद से राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी का राष्ट्रवादी को दबाना निरंकुश राजतंत्रों द्वारा। अब देखिए जो लोग भी, अब यहाँ पे मेटरनिख एक बात बोला कि देखिए जहाँ जहाँ राष्ट्रवाद उत्पन्न हो रहा है वहाँ उसको दबाइए, अगर वो नहीं दबा उसको ख़त्म कर दीजिए। वो सबसे ज़्यादा स्कूल और कॉलेजों में निगरानी रखवाने लगा, क्योंकि देखिए स्टूडेंट लाइफ जो होता है इसमें बड़ा लोग मतलब एक्साइटेड होते हैं कि अपने देश के लिए जान दे देंगे, मतलब कुछ कर गुजरने को सोचते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले उन लोगों पर निगरानी रखवाया कि जो भी स्टूडेंट, जो भी विद्यार्थी अगर ज़्यादा अपने देश के प्रति रुझान रख रहा है उसको समझाओ, हर तरीका का हथकंडा अपना के उसको समझाओ, और लास्ट में नहीं माने तो उसको ख़त्म कर दो। यानी राष्ट्रवाद उगना नहीं चाहिए। अब चाहते हैं कि ये राजतंत्र ही हमेशा रहे, ये मेटरनिख चाहता था, ठीक है। तो जहाँ जहाँ राष्ट्रवाद उत्पन्न होता है उसको दबाया गया, गांव में, क्षेत्र में, जहाँ लोग गुस्सा में आकर के राजा के खिलाफ थोड़ा सा नारे लगाने लगे उस नारों को दबाया गया, नहीं तो उन लोगों को दबा दिया गया, उन लोगों की आवाज़ों को दबा दिया, ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। सेंसरशिप उद्देश्य, सेंसरशिप का उद्देश्य, वहाँ पे हर जगह सेंसरशिप लगा दिया कि राजा के मर्जी के बिना, ठीक है, किसी प्रकार का एक्स्ट्रा काम किसी को नहीं करना है, ठीक है। अखबार में ऐसा चीज़ नहीं कोई छापना है जिससे कि लगे कि आप एक राष्ट्रवादी इंसान हैं, आप राजा के खिलाफ कोई बात लिखे हैं। सेंसरशिप का मतलब यही होता है, नहीं तो आपको भी सज़ा मिलेगी, ठीक है। किताब, किताब अगर जो भी लिख रहे हैं तो किताब में भी राजा के खिलाफ कोई गलत बात नहीं लिखना है, और जो भी बात लिखना है राजा के हित में लिखना है, राजा के तरफ से लिखना है, राजा की भलाई के लिए लिखना है कि राजा हमारे देश के अच्छे हैं, ठीक है। नाटकों, जगह जगह पहले नाटक होता था, राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न करने के लिए नाटक किया जाता था। एक मान लीजिए कि एक, एक को राजा बना दिया जाता था और दूसरा मान लीजिए कि एक श्रमिक और गरीब है, ठीक है। दिखाया जाता था कि देखो राजा कैसे इसको प्रताड़ित कर रहा है, इसका शोषण कर रहा है, इसको मार रहा है, पीट रहा है, तो देखो गरीब जाके चारों तरफ कह रहा है और उस चारों तरफ के लोग इकट्ठा होकर के राजा को दबा रहे हैं। इस टाइप का जब ये नाटक दिखाया जाता था लोगों में जुनून उत्पन्न होता था। इसको भी राजा ने रोक लगा दी, किसी प्रकार का नाटक नहीं जिसमें राजा के खिलाफ बात हो और राष्ट्रवाद उत्पन्न हो। मेटरनिख इस पर सख्त नियम लगा चुका था, ठीक है। गीतों पर नियंत्रण, जितने भी गाने हैं जिससे लोगों के अंदर जुनून उत्पन्न होता है अपने देश के लिए, उस सब को बर्खास्त कर दिया गया, सबको ख़त्म कर दिया गया। ये सब बहुत सारी चेंजिंग ने, मतलब नेपोलियन बोनापार्ट के हारने के बाद से मेटरनिख ने किया, और ये सब चेंजिंग करने के बाद से नेपोलियन व्यवस्था को पूर्ण रूप से भंग कर दिया और एक राजतंत्र कायम कर दिया। अब अगले टॉपिक के साथ हम लोग आएंगे एक और इससे भी इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के, इसी में जो टॉपिक है अगला हम लोग बढ़ाएंगे, लेकिन हम लोग इसके बाद पढ़ेंगे कि नेपोलियन के हार का वजह था तो वो क्या था। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, तो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।